नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। यहाँ पे देखिएगा, आपकी हथेली में इस समय मस्तिष्क की जो लकीर है, ब्रेन की जो रेखा है, वो पूरी हथेली को पार कर रही है और हल्की जो है आप देखेंगे लहराती हुई जा रही है इस प्रकार से, ठीक है ना। जब मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से चंद्रमा के प्रभाव से प्रभावित हो जाए और बहुत ज़्यादा हो जाए तो इस अवस्था में ऐसा व्यक्ति, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, प्रायो बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं या सोचने वाले हो जाते हैं। ज़्यादातर ऐसे लोग कल्पनाओं में डूबे रहते हैं और इनका जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पाता है। दूसरा, ये हल्की लहराती है तो कहीं ना कहीं जीवन में तनाव की स्थिति, चिंताओं की स्थिति, डिप्रेशन की स्थिति को धीरे-धीरे व्यक्ति के अंदर लाती है और व्यक्ति हमेशा कल्पनाओं में डूबा रहता है, कल्पनाएं बहुत ज़्यादा करता है, कल्पनाओं के सिवा उसके पास कुछ और नहीं रहता है कि जो वो कर पाए। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखेंगे तो जब ये रेखा इस प्रकार से होती है, जीवन की रेखा इस प्रकार से होती है और इनके बीच में गैप हो, तो ऐसे लोगों की स्वतंत्र विचारधारा होती है। स्वतंत्र विचारधारा के ये लोग होते हैं, अपने ही मन के मालिक होते हैं, अपने मन के करने वाले होते हैं, मन मर्जी के मालिक जिनको कहते हैं। किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में ये लोग काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। स्वयं के निर्णयों पे चलना इनको ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस प्रकार की चीज़ों को ये हथेली बता रही है। लेकिन इनके सवाल कुछ और हैं। इन सवालों को सबसे पहले ले लेते हैं। देखिएगा, आपने सवाल पूछा है, क्यों मैं इतना बीमार रहती हूँ? आप बीमार क्यों रहती हैं इतना, इसका कारण क्या है और इसका समाधान क्या है? देखिएगा, जब भी हमारी हथेली में निम्न मंगल से, यहाँ पे जो ये निम्न मंगल है आपका, इस नम-, निम्न मंगल से इस प्रकार से लकीर आके यहाँ पे जीवन की रेखा को काट दे, और फिर यहाँ पे करियर और धन की रेखा को काट दे, फिर आपकी मस्तिष्क रेखा का भेदन करे और यहाँ पे राहु के पर्वत पे इस प्रकार का क्रॉस का चिन्ह बनाए, तो ये बहुत ज़्यादा खराब माना जाता है। दूसरा, इसके साथ जब ये इंडेक्स की फिंगर जो आपकी है, इसके नीचे वाला जो भाग है बहुत ज़्यादा दब जाए, कमज़ोर अवस्था में आ जाए, साथ में राहु, बृहस्पति और केतु का ये भाग इस प्रकार से पूरी तरह से दूषित हो जाए, तो ये एक प्रकार का बहुत ज़्यादा विष योग बनाता है, जो बहुत बड़ी तकलीफ में व्यक्ति को रखता है। केवल बीमार ही नहीं रहता है ऐसे में व्यक्ति। व्यक्ति को जो जिंदगी है वो हमेशा तनाव से परिपूर्ण रहती है, बहुत ज़्यादा तनाव रहता है, चिंताएं रहती हैं, जीवन में उतार चढ़ाव भयंकर रहता है और कहीं ना कहीं डिप्रेशन की स्थिति रहती है, कई बार अस्थिरता रहती है, कई बार बहुत ज़्यादा संघर्ष रहता है, व्यक्ति की संघर्ष की हदें पार हो जाती है, मुश्किलें कम नहीं होती हैं, मुश्किलें थमती नहीं हैं, ये इस चीज़ को बताता है। जब बृहस्पति कमज़ोर हो, नीच अवस्था में हो हथेली में, राहु मारक भाव में हो इस प्रकार से, और केतु बहुत ज़्यादा दूषित हो, तो ये गुरु चांडाल योग बनाता है, जो बहुत तकलीफ देने वाला योग होता है। और आपकी हथेली में गुरु चांडाल योग बना हुआ है और उसमें सबसे पहला प्रभाव पड़ रहा है आपके राहु के क्षेत्र का, इस लकीर का, जो ये लकीर है। देखिएगा, जब ये लकीर जीवन की रेखा को काटती है तो जीवन में दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। सबसे पहली ये मुश्किल होती है कि आपको कदम कदम पर मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, माने कदम कदम पर मुश्किलें आती हैं। फिर ये करियर और धन की रेखा को काटती है तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह ऐसी जातका को उतार चढ़ाव झेलने पड़ते हैं। फिर ये मस्तिष्क की लकीर को काटती है। जब ये मस्तिष्क की लकीर को टच करती है तो हमेशा व्यक्ति के जीवन में दुविधा, उलझने, तनाव, डिप्रेशन ऐसी स्थितियां आती हैं। और जब ये इसमें क्रॉस का चिन्ह बनाता है तो व्यक्ति के जीवन में कुछ चीज़ें घटित होती हैं। या तो व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो नौकरी में कहीं ना कहीं धोखा मिलता है। ऐसे में व्यक्ति व्यापार कर रहा हो तो व्यापार में नुकसान होता है। अगर इनसे व्यक्ति बच जाए फिर व्यक्ति का धन का नुकसान होता है या व्यक्ति कर्जे में रहता है।
और ऐसे कर्जे के भंवर में फंसता है कि उससे उबरना मुश्किल हो जाता है। अगर इससे भी व्यक्ति बच जाए तो फिर व्यक्ति कहीं ना कहीं कोर्ट कचहरी के मामले में फंस जाता है। अगर इससे भी बच जाए, देखिएगा फिर ये रहस्यमयी बीमारी पैदा करती है। पता नहीं चलता है कि बीमारी वास्तव में है क्या, बीमारी पकड़ में नहीं आती है, बीमारी क्या है और किस कारण से ये बीमारी आई है, इसका इलाज क्या है, ये पता नहीं चलता है और व्यक्ति लंबे दौर तक उस बीमारी से जूझता है। तो मैं आपको राहु का उपाय दूंगा जिसमें गुरु चांडाल योग का उपाय होगा, वो जरूर करें, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। तुरंत नहीं होगा, थोड़ा लंबा समय जरूर लगेगा, लेकिन बहुत अच्छा लाभ आपको होगा। दूसरी बात है, फिर दूसरा प्रभाव पड़ता है बृहस्पति का। क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति शनि की तरफ झुका हुआ है तो परिवार को लेके भी चिंताएं रखेगा ये अभी कम से कम ढाई से तीन वर्ष तक, ठीक है ना, और कोई ना कोई समस्याएं भी रखेगा। और ये यहाँ पे साधारण अवस्था में आ गए हैं, आपकी हथेली में यहाँ पे बहुत साधारण अवस्था में बैठ गए हैं, जिसके कारण ये आपके अंदर साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिएगा, जब बृहस्पति इस प्रकार से हथेली में कमजोर होता है, ठीक है ना, तो आपके पास कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, उस नॉलेज को इम्प्लीमेंट करने के लिए अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। अगर किसी कारण अच्छा प्लेटफॉर्म मिल भी गया तो भी व्यक्ति उस प्लेटफॉर्म का सही से यूज नहीं कर पाता है। ऐसे में व्यक्ति का जो दाम्पत्य जीवन है, उस दाम्पत्य जीवन का चरम सुख का जो भोग है उसको व्यक्ति नहीं कर पाता है। ऐसी स्थिति हो बृहस्पति की तो संतान को लेके भी चिंताएं रहती है। ऐसे में पैतृक संपत्ति का बहुत अच्छा लाभ व्यक्ति को नहीं प्राप्त होता है। ऐसे में धन को लेके भी समस्याएं रहती हैं, संघर्ष की स्थिति रहती है और सभी प्रकार के जो सुख हैं, जिनको हम सुख कहते हैं, जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, बृहस्पति के कमजोर होने से हमें वो सुख नहीं मिलते हैं। ऐसे स्थिति में व्यक्ति को सही राह दिखाने वाला नहीं मिलता है, जिसको गुरु कहते हैं, और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। ऐसे में व्यक्ति अपने आप को कई बार अकेला महसूस करता है अगर गुरु इस प्रकार से हो। अब तीसरा गुरु चांडाल योग में आता है केतु।
इसके भी दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि एक तो आपका जो स्वास्थ्य का मामला है, जो आरोग्य का मामला है, जो तंदुरुस्ती का मामला हो, वो लड़खड़ा जाता है, वो अनबैलेंस हो जाता है और आपको कोई ना कोई बीमारी घेर लेती है, उससे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। दूसरा, कोई ना कोई चिंता जीवन भर लगी रहती है और जीवन में संघर्ष बहुत ज़्यादा रहता है। ये इस चीज़ को दिखाता है। तो आप इतना बीमार इसलिए रहती हैं कि आपकी हथेली में एक पूर्ण मारक भाव का गुरु चांडाल योग है और इस गुरु चांडाल योग के कारण आप बहुत ज़्यादा बीमार रहती हैं, बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव झेलती हैं। कई बार अस्थिरता का सामना करना पड़ता है, कई बार भयंकर उतार चढ़ाव भी झेलने पड़ते हैं। तो इन सब का मैं उपाय दूंगा, जरूर करें, निश्चित ही लाभ होगा। दूसरा आपने सवाल पूछा है, भाग्य कैसा रहेगा। देखिएगा, जब गुरु चांडाल योग आपके जीवन से निकल जाएगा तो निश्चित तौर पे जो है भाग्य आपका बहुत अच्छा रहेगा। तीसरा सवाल आप पूछ रही हैं, जिंदगी ठीक नहीं चल रही है। भाई, जब आपकी हथेली में राहु भी मारक भाव में है, गुरु नीच अवस्था में है और राहु के साथ पीड़ा दे रहा है, साथ में केतु भी जो है आपके दुष्ट ग्रहों के साथ युक्ति में बना करके आपके जीवन को तहस नहस कर रहा है, तो जीवन आपका कैसा ठीक चलेगा। अब इसके लिए क्या करेंगे आप? सुंदर सा उपाय दूंगा, लेकिन देखिएगा आप किसी भी तरह से दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें, मैं ऑडियो के माध्यम से दूंगा। दूसरा, दिव्य योग ध्यान क्रिया एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है, एक प्रकार का जो है जिसको हम कहते हैं मेडिटेशन है, ये जरूर करेगा। और तीसरा, मैं बृहस्पति का जो है राहु का और केतु का एक ही साथ उपाय दूंगा, बहुत सरल है, जरूर करिएगा, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। आपके प्रश्नों के मैंने सही सही उत्तर दे दिया है, पूरी तरह से बता के दे दिया है। अब हथेली की अन्य चीज़ों पे चलते हैं। एक चीज़ के प्रति थोड़ा सावधानी रखें। क्या चीज़ है देखिए क्या, एक तो आपकी जो अंगूठा है ना, आपका अंगूठा का पहला पोरवा देखिएगा बहुत छोटा है और दूसरा पोरवा देखिएगा आप बहुत बड़ा है।
जब इस प्रकार की स्थिति आती है और जिस व्यक्ति की हथेली में ये स्थिति बनती है, ऐसे जातक हों या जातिका हों, अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में करते हैं। निर्णयों के कारण ऐसे लोगों का नुकसान होता है। बड़ा सोच समझकर ऐसे लोगों को निर्णय लेने चाहिए। लगभग 36 वर्ष की आयु, बयालीसवें वर्ष की आयु या छप्पन वर्ष की आयु में ऐसे लोगों का ज़्यादातर मामले में भाग्योदय हो जाता है। हाँ, शुरुआती दौर थोड़ा ऐसे लोगों का पीड़ादायी रहता है, घर परिवार का भी सुख थोड़ा कम मिलता है। तो आपको जल्दबाजी में बहुत बड़ा फैसला नहीं लेना है, जल्दबाजी से बचना है। बड़ा सोच समझकर आपको जीवन में निर्णय लेने हैं, तब जाके आपका जीवन बहुत अच्छा रहेगा। ये आपका अंगूठा स्पष्ट कह रहा है। दूसरी बात देखेंगे, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना बहुत अच्छी रहेगी। आराध्य से विश्वास नहीं डगमगाएगा। मिडिल फिंगर देखें, ये भी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ। इसका मतलब है जीवन में बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी आपको निश्चित तौर पे करना पड़ेगा। ये उंगली देखें, ये इस तरफ झुक रही है। यश पाने की इच्छा मानी प्रसिद्धि पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा बनी हुई है और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, फैलाव हो जाए और समस्याओं से मुक्ति मिल जाए, ये बहुत बड़ी इच्छाएँ आपके अंदर है। यहाँ पे देखेंगे तो दोनों उंगलियाँ बराबर हैं और दोनों आपकी मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान बहुत ज़रूरी हो गया है आपके लिए और जीवन का मुख्य लक्ष्य भी अब यही दिखाई दे रहा है। आपकी उंगलियाँ बना बता रही है इन चीज़ों को। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में, कम्युनिकेशन स्किल्स में कमी को भी दिखा रहा है। इन कमियों को दूर करना चाहती हैं तो यहाँ तक नाखून बढ़ाएँ तो निश्चित रूप से आपको बहुत अच्छा फायदा होगा।
यहाँ पे देखेंगे तो ये इस प्रकार से जाती हुई रेखा दिखाई दे रही है और इन दोनों उंगलियों के बीच में देख रही है। इस पे जुपिटर माउंट का सीधा सीधा प्रभाव पड़ रहा है, साथ में सैटर्न का भी जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है, जिसको भाग्य स्थान कहते हैं। ये लोग बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं, दयालु होते हैं, करुणा इनके अंदर बहुत अच्छी रहती है, लेकिन जीवन में धीरे धीरे महत्वाकांक्षाएं भी बढ़ेंगी, इसको दिखा रहा है। सोच आगे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाली है, इसको भी ये दिखा रहा है। और आपकी इच्छाएं भी बहुत अच्छे स्तर तक पहुंचने की रहेगी और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो सकता है, आप निश्चित तौर पे बहुत अच्छा प्रयत्न भी इसके लिए करेंगी। ये इन चीज़ों को बता रहा है। यहाँ पे ये रेखा इस तरह से है, मस्तिष्क रेखा इस तरह से है और एक रेखा यहाँ से इस पे मिल रही है, मानी आपकी मस्तिष्क रेखा और इसका जो है मिलान होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। ऐसे लोग बड़े विवेकी होते हैं, दिमाग बहुत ज़्यादा इन लोगों के अंदर होता है और कम्युनिकेशन स्किल्स इस प्रकार से एक शानदार होता है कि अपने काम को पूर्ण करने के लिए ये लोग ऐसा स्वरूप बना लेते हैं कि दूसरों को भावुक करके उसका भी ये इस्तेमाल कर लेना जानते हैं। हालांकि कुछ जगहों पे ये स्वयं भी इस्तेमाल हो जाते हैं, ये इस चीज़ को दिखाता है। अब यहाँ पे देखेंगे जिस प्रकार से जीवन की रेखा से रेखाएं नीचे की ओर जा रही है, ये जीवन में संघर्ष की स्थिति और थोड़ा सा उलझन की स्थितियों को दिखाता है, ठीक है ना। इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। मस्तिष्क रेखा के बारे में मैंने पहले ही बता दिया था। जीवन की रेखा स्पष्ट बता रही है कि अपने जन्म स्थान से दूर तरक्की मिली होगी, जन्म स्थान में रहकर बहुत बड़ी तरक्की नहीं मिली होगी, लेकिन कर्म ऐसे कर रहे हैं, कर्माज ऐसे हैं कि अंत में निर्वाण की प्राप्ति है, मोक्ष की प्राप्ति दिखाई दे रही है। ये बहुत अच्छी चीज है। यहाँ पे शुक्र का पर्वत देखें तो शुक्र का पर्वत बहुत सुंदर है, खूबसूरत स्थिति में दिखाई दे रहा है और नीचे की तरफ झुक रहा है। तो जीवन में ये घूमने फिरने का व्यक्ति को शौकीन बनाता है और ये कला के लिए, सौंदर्य के लिए और सुंदरता के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए जाना जाता है। इसका पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी होता है।
आपकी हथेली में ये शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है। ये आपको तेजस्वी बनाते हुए दिखाई दे रहा है। आपके चेहरे को शानदार एक खूबसूरत स्थिति में लाता हुआ दिखाई दे रहा है। सुंदरता है, आकर्षण है, आपके अंदर विद्यमान करा रहा है और हर परिस्थिति को झेलने की ताकत दे रहा है। शुक्र आपका बहुत अच्छे भाव में है, कोई चिंता की बात नहीं है। लेकिन बृहस्पति बहुत कमजोर है। जब बृहस्पति बहुत कमजोर रहता है और शुक्र अपने अच्छे भाव में रहता है तो ये विपरीत फल देता है। क्या विपरीत फल देता है? तब ये व्यक्ति को मानसिक परेशानियां देता है। व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी व्यक्ति को सुख नहीं मिलता है। बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति बनी रहती है। तो इन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए आपको देवगुरु बृहस्पति को ठीक करना है। वैसे आपका निम्न मंगल देखें, आपका उच्च मंगल देखें, दोनों बहुत अच्छे हैं और इतने अच्छे हैं कि आपके अंदर एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, ये इस चीज़ को दिखा रहा है। शनि भी आपका ठीक है, लेकिन कभी-कभी बेवजह की चिंताएं दे रहा है। कोई ना कोई ऐसी वजहें दिखा रहा है जो थोड़ा तनाव को दे। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। सूर्य की अगर हम बात करें तो सूर्य भी आपका ठीक है, लेकिन जितना प्रयास आप कर रहे हैं आप उन प्रयासों में पूरी सफलता नहीं पा रहे हैं। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको जीवन में रास्ता नहीं मिल पा रहा है। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करें, लाभ होगा। ये बहुत सुंदर है। तो वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी, तन की सुंदरता भी बहुत अच्छी रहेगी और हर परिस्थितियों को झेलने की ताकत भी रहेगी। चंद्रमा भी आपका बहुत अच्छा है। धीरे धीरे आपका मन मजबूत स्थिति में आ रहा है। कहीं ना कहीं जो है मन के साथ साथ आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा, इस चीज़ को दिखा रहा है। और आगे चलकर शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी ठीक रहेगा, इस चीज़ को दिखा रहा है। यहाँ से करियर और धन की रेखा तो ठीक है, लेकिन इस प्रकार से इसको काट रही है। तो धन कहीं ना कहीं जो है ऐसी स्थितियों में व्यय हो रहा है जिसका भविष्य में जो है कोई लाभ नहीं मिलेगा। ठीक है ना। देखिएगा जो भी परेशानी है, यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम है मारक भाव का गुरु चांडाल योग।
इस गुरु चांडाल योग को कैसे ठीक करना है, इसका मैं उपाय दूंगा। निश्चित तौर पे करिएगा, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।